नमस्कार, इंडिया न्यूस स्पोर्ट्स की यूट्यूब चानल पर आपका बहुत-बहुत स्वागत है रोज की तरह मैं साक्षी मिश्रा और मेरे साथ राकेश आपके लिए खेल के कुछ बड़ी खबरे लाएं हैं आज बड़ी खबरे सिर्फ कल की वंडे जीत से जुड़ी हुई है और जीत शांदार थी जिस तरीके से कल टीम इंडिया ने 104 रन पर रोका था भारते टीम के गेदबाजों ने उसके बाद शांदार तरीके से जीत हासिल की और आप आज का कोई भी अखबार उठा कर देख लिजिए सिर्फ जीत की बात है घर में लगातार छटी सिरीज जीत विराट की कप्तानी में पाचवी बंडे सिरीज जीत जी बिलकुल और ये बहुत बड़ी जीत है सिर्फ चौदा ओवर के अंदर अंदर हमने जीत हासिल कर ली एक सो पासटरन का टागेट था बस एक विकेट जो शिखर का गया दुख की बात है उस पे सिर्फ एक विकेट के नुकसान पे जीत हासिल हुई और बहुत बड़ी जीत थी ये सबसे बड़ी वंडे जीत थी शतक उन्होंने लगाए एक कारणाबा उन्होंने किया कि लगातार तीन शतक वंडे मैचों में शतकों के हट्रिक उन्होंने लगाई जी और यह सीरिस देखा जा तो रिकॉर्ड के लिहाज से बहुत मज़ेदार रही बहुत सारे रिकॉर्ड टूटे हैं रोहिच शर्मा ने तोड़े और विराट कोली ने तोड़ा सबसे तेस दस हजार वंडे रन बनाने का पूरा उन्होंने किया अगर रिकॉर्ड टूट सकता था अगर धोनी बलेवाजी करने आते तो एक रन अगर बनता तो दस हजार उनके भी पूरे हो जाते यह एक रिकॉर्ड बच गया लेक ड्रॉप नहीं है धोनी ने यह जगा खाली की है और जगा खाली की है पंत के लिए जी क्यूंकि अब धोनी का रिटायर्मेंट ये विराट ने क्लियर कर दिया है कि धोनी अभी रिटायर्मेंट नहीं ले रहे हैं पर क्यूंकि समय करीब आ रहा है तो वो पंत को तयार करना इसलिए उन्होंने अपनी जगा पंध के लिए टीट विराट कोली से दरसल साफ़ी ये सवाल किया गया था धोनी को लेकर क्योंकि आटी ट्वेंटी टीम का हिस्सा नहीं तो क्या धोनी ट्रॉप हुए हैं या फिर सन्यास लेने का प्लान है क्योंकि आपको याद होगा कि टे इसलिए वो चाहते हैं कि टी ट्वेंटी में ज़्यादा से ज़्यादा मौके मिले पंध को इसलिए उन्होंने अपनी जगा खाली की है फिलाहल पंध के लिए लेकर टीम का हिस्सा रहेंगे अनुभवी हैं और उनकी अनुभव की फिलाहल कम से कम जरूरत है यानि एक बात तो साफ है साक्षी की जो बातचीत हो रही थी धोनी के एक्जिट को लेकर वो बातचीत पर कम से कम उस बातचीत पर विराम लगा है विराट कोली ने और यह साफ तर पर कहा है कि धोनी का फैसला था कि पंध को जादा से जादा मौके मिले इसलिए वो टी ट्वेंटी से बा जिसे अलग नहीं कर आजा सकता है बिल्कुल नहीं किया जा सकता चुकि बात्चीत चल रही है आग और शत्कों की उन्हों नहीं चड़ी फिर उसके बाद सकता हो और यहीं उन्हें महान बनाता है क्या कुछ और खबरे हैं साक्षी आपके बास सब अकवार के इस हिस्से को आप लाएं एक अच्छी खबर द्रविट को लेकर है यह बड़ी खबर है कि ICC Hall of Fame में पांच्वे भारतिय बल्लेबास बने पांफ करेगा खिलारी बने हैं और पहले के क्रिकेटर कौन है बिशन सिंग बेदी को 2009 में सुनिल गवसकर को भी 2009 कापिल देव को भी 2009 अनिल कुमले को 2015 में और राहुल द्रुमिट को 2018 यानि अब राहुल को शामिल किया गया है तो यह एक प्लब धी और जो भारतिये फैंस है जो भारतिय क्रिकेट को चाहने वाले हैं उनके लिए बड़ी सम्मार की बात है बिल्कुल और राहुल द्रविट को कौन नहीं चाहता भारतिये क्रिकेट में लाजवाब है अच्छा कुछ और खबरे चुकी आगे दोरा भी है सब्सक्राइब के लिए जोड़ी एक और बात के थी कि इस भारतीय टीम के पास पूरा मोका है और पूरा दम है कि आस्ट्रेलिया में जाके सीरीज जीते पर उन्होंने खास तोर पे यह कहा था कि क्योंकि स्मिथ और वर्डनर ऑस्ट्रेलिया टीम का हिस्सा नहीं होंगी य टीम इंडिया आप देखें टीम इंडिया शांदार फॉर्म में है और इस बात को लेकर जब सचिन से बातशीत हो रही थी उन्होंने कोहली पर पहले कि महांतम बलेवाजों में शामिल हो चुके हैं और ऑस्ट्रेलिया की चुनोती के बारे में से सवाल किया गया तो उन्हो और आज के लिए बस इतना ही बड़ी खबरे फिलहाल इतनी ही है लेकिन शाम को साड़ेशे बजे हर रोज दे इंडिया नियूस पर जरूर आपसे मुलाकात होती रहेगी हमारे स्पोर्स एडिटर राजी मिश्राप के साथ होंगे क्रिकट की पूरी एनलिसिस के साथ आगे कि चुनोसियों के साथ उनके साथ हमारे क्रिकट एक्सपर्स होंगे लेकिन बाकी भी अपडेट के लिए आप इंडिया नियूस स्पोर्स के यूट्यूब चैनल पर जरूर आते रहेगे